कल तक एडीजी क्राइम का पदभार संभालेंगे। ACB ADG के पद से रिलीव होने से पहले फर्स्ट इंडिया से खास बातचीत में दिनेश MN ने कहा कि कई अहम मुद्दों पर अपने विचार भी रखे। दिनेश MN ने खास बातचीत की हमारे सहयोगी नवीन शर्मा से, जरा देखिए।
ACB के ADG दिनेश MN sir 4 साल और तकरीबन 1 माह ACB के अंदर है। उन्होंने भ्रष्टाचारी के ऊपर बैक टू बैक कार्रवाइयाँ की। हमारे साथ ACB के ADG दिनेश MN sir हैं। सर, आपने भ्रष्टाचारियों के ऊपर कार्रवाई की, किस तरह से देखते हैं? 4 साल में कई घूसखोर IAS, RPS, IRS अधिकारियों को ट्रैप किया है आपने।
नहीं, पिछले 4 साल बहुत अच्छा रहा। हमारे अच्छे अच्छे डीजी रहे और सोनी साहब रहे और अभी हेमंत प्रियदर्शी साहब है और उससे पहले त्रिपाठी साहब थे। उनका पूरा सहयोग रहा और पूरा आशीर्वाद रहा। इसके अलावा हमारी जो पूरी टीम है, कांस्टेबल से लेके एडिशनल एसपी, हमारे आईपीएस ऑफिसर से इंस्पेक्टर्स, डीवाईएसपी, सबने बहुत अच्छा काम किया। लेकिन सबसे ज़्यादा मैं क्रेडिट देना चाहता हूँ हमारे पब्लिक को, जो सामने आए और हम लोगों को शिकायत की और हमारे साथ खड़े रहे। इसी वजह से जो बड़े बड़े भ्रष्टाचार के केसेस का खुलासा हो पाया और जिस वजह से मुझे लगता है कि अब जैसे पिछले साल पूरे हमारी राजस्थान हिस्ट्री में हाईएस्ट ट्रैप्स मतलब 465 के आसपास हम कर पाए। तो ये पूरा क्रेडिट पब्लिक की जो विश्वास रहा। इसके अलावा सरकार ने कुछ कुछ नए चीज़ें हम लोगों के लिए दी है, जैसे रिवॉल्विंग फंड है और हेल्पलाइन है। इन चीज़ों से भी बहुत बहुत फ़र्क पड़ा है।
सर, एक IRS था सहीराम मीणा, उसको 26 जनवरी के अंदर ट्रैप किया था और वो करीबन 2 साल तक सुर्खियों में रहा वो मामला। उस मामले को किस तरह देखते हैं आप?
नहीं, वो शुरुआत की जैसे जैसे मेरा पोस्टिंग का फर्स्ट वो केस था जिसमें काफ़ी के घर के सर्च में भी करीब 2.5 करोड़ के आसपास कैश मिल गया था और वो काफ़ी सुर्खियों में रहा। उस केस से एक बार ACB को अच्छा एक मोमेंटम मिल गया था। उसके बाद लगातार अच्छे अच्छे केसेस हुए। वो शुरुआत के केसों में काफ़ी बढ़ा था वो।
आपने सर नारकोटिक्स ब्यूरो के अंदर भी भ्रष्टाचार को सफाया किया है, उसको किस तरह से देखते हैं?
नारकोटिक्स ब्यूरो में भी 2-3 केसेस हुए थे, ठीक है, और उससे एक जो गठजोड़ है अधिकारी, स्मगलर और जो दलाल है, उनके बीच का गठजोड़ हम तोड़ पाए थे और उससे काफ़ी फ़र्क पड़ा था और 3-4 केस हम उस टाइम में कर पाए थे।
देखिए, हमारे साथ थे ACB के जो ADG दिनेश MN sir, उनका हाल ही में जो तबादला हुआ है वो ADG crime के पद पर हुआ है। कैमरा पर्सन विनोद के साथ Naveen Sharma, first India news, Jaipur.